नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे succulent टेरारियम खरीदना एक बुरा विचार क्यों है। इन टेरारियम की कीमत बहुत अधिक हो सकती है। आमतौर पर इनकी कीमत तीन हजार से आठ हजार रुपए के बीच या अधिक होती है। और सबसे बुरी बात यह है कि यह केवल एक से दो सप्ताह के लिए ही अच्छा लगेगा। एक से दो सप्ताह के भीतर succulents में समस्या हो जाएगी। हम इसके बारे में विस्तार से जानेंगे कि यह बुरा विचार क्यों है। मैंने लोगों को घर पर भी ऐसी व्यवस्था करते देखा है। कृपया ऐसी गलती न करें। टेरारियम क्या है? ये एक बंद ग्लास सेटअप है। आदर्श रूप से ये केवल कुछ ऐसे प्रकार के पौधे के लिए हैं जैसे फर्न, फिटोनिया, मॉस आदि। मूल रूप से ऐसे पौधे हैं जो उच्च ह्यूमिडिटी और नमी पसंद करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये वे दो चीजें हैं जो succulents को पसंद नहीं हैं, ह्यूमिडिटी और नमी। आइए अब टेरारियम की संरचना को समझें। जैसा कि मैंने कहा था कि यह एक एनक्लोज्ड सेटअप है, इसलिए इसमें हवा का संचार नहीं होता है, कोई छेद नहीं होता है, बहुत छोटी तंग जगह होती है आदि। succulents के लिए वायु संचार बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जैसा कि आप सभी जानते हैं कि succulent की आवश्यकता होती है पांच से छह या छह से सात घंटों के लिए सुबह की सीधी धूप। यदि आप इस ग्लास टेरारियम को सीधी धूप में रखते हैं तो आप जानते हैं कि क्या होने वाला है। अंदर में रखा हुआ succulent पकना शुरू हो जाएगा, ग्लास गर्म हो जाएगा और हवा का प्रवाह नहीं होगा। आप succulent टेरारियम को घर के अंदर नहीं रखें क्योंकि वहां ज्यादा रोशनी नहीं होती है और succulents स्ट्रेच होने लगेंगे। आदर्श रूप से टेरारियम को घर के अंदर या लिविंग रूम में रखा जाना चाहिए जहां अच्छा रोशनी हो, लेकिन बहुत तेज ना हो, क्योंकि आदर्श पौधे जो वास्तव में टेरारियम में उपयोग किए जाते हैं जैसे फर्न, फिटोनिया, मॉस आदि को बहुत अधिक प्रत्यक्ष की आवश्यकता नहीं होती है। तो वास्तव में क्या होगा अगर succulents को ऐसे टेरारियम में रखा जाए? एक तो aparyaapt roshanee होगी, इसलिए succulent पौधे स्ट्रेच होने लगेंगे। दूसरे, हवा का प्रवाह कम होगा जिससे कीट और फंगस succulent पर हमला करेंगे। क्योंकि टेरारियम छोटे होते हैं, कोई जल निकासी नहीं होती है, आपको पानी देते समय सावधानी बरतनी होगी और इसकी मात्रा बहुत कम होनी चाहिए। बहुत कम पानी के कारण succulents में डिहाइड्रेशन हो सकता है। कुल मिलाकर यह एक बहुत बड़ी गड़बड़ी होगी। लोगों ने वास्तव में ऐसा किया है और succulents को नष्ट कर दिया है, जैसे फर्न, फिटोनिया, मॉस आदि जैसे पौधों को उच्च ह्यूमिडिटी और मिस्टिंग की आवश्यकता होती है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम succulents पर मिस्टिंग नहीं करते हैं, इसलिए सावधान रहें, इसे न खरीदें।
एक व्यक्ति जो टेरारियम में अच्छी तरह से अनुभवी है, वह कभी भी सक्यूलेंट्स को टेरारियम में रखने की सलाह नहीं देगा। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं। अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।